दोस्तों, इस चैनल पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे कि डोमेन कैसे purchase करना है, expired domains के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, लेकिन कभी हमने बात नहीं की कि खरीदना कैसे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले कि आप expired domains कैसे purchase कर सकते हो, कहाँ पे आपको ढूंढना है expired domains को एंड कैसे एनालाइज करना है कि क्या वो आपके बिजनेस के लिए सही है या नहीं है। तो चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं कि expired domains कैसे हमें ढूंढना है और कैसे एनालिसिस करना है हमें उस डोमेन का। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि WordPress, blogging, online money making basically उसके बारे में वीडियोस आने वाली है इस चैनल पे। सो कर देना सब्सक्राइब एंड कमेंट्स में मुझे बताओ मुझे और किस टॉपिक को कवर करना चाहिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। हे गाइस, तो हम आ चुके हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में एंड सबसे पहली वेबसाइट जिस पे हम जाने वाले हैं, जहाँ पे हमें expired domains को ढूंढना है, उसका नाम है expireddomains.net। ये मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूंगा एंड आप सीधा यहाँ पे जाके expired domains ढूंढ सकते हैं। अब हम शुरू करते हैं ढूंढने का प्रोसेस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे टॉप लेवल डोमेन्स मिलते हैं, जैसे ये .com, .net, org, biz info, mobi, pro, EU tel, और आपको थोड़े से जो कम इंपॉर्टेंट डोमेन्स है वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। सो अभी क्योंकि हमें .com पसंद है, सो हम .com पे यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पे हर रोज़ बहुत सारे expired domains आते रहते हैं। सो यहाँ आप देख सकते हो हम आ चुके हैं इस वाले पेज पे और देख सकते हो यहाँ पे लास्ट 24 घंटे में 1,97,000 डोमेन्स रजिस्टर हुए हैं एंड deleted domains इनके पास 83,722 हैं। सो आप जैसे ही लॉग इन करोगे आप सारे डोमेन्स देख सकते हो। अब जैसे ये हमारे पास आ चुके हैं, अब ये इन्होंने सिर्फ फिलहाल के लिए 93,000 दिखाए हैं, बाकी अगर आप लॉग इन करते हो आपको सारे दिख जाएंगे। अब देखो यहाँ पे आप देख सकते हो इतने सारे डोमेन्स हैं, सब देखो इतने पुराने 2009 के हैं, 2012 के, 2010। इसमें जो BL लिखा हुआ है इसका मतलब है बैकलिंक, और जो DP है इस DP का मतलब है डोमेन पॉप, यानी कितने अलग अलग डोमेन से इसको बैकलिंक आ रहा है। हो सकता है एक साइड से 10 आ जाए तो वो सारे के सारे बैकलिंक्स में ही काउंट होंगे, लेकिन DP का मतलब है कितने अलग अलग डोमेन से उसको बैकलिंक आ रहे हैं। और ये आप समझ गए होंगे किस ईयर में रजिस्टर हुआ था, ये उसकी एलेक्सा रैंक। अब आपको ठीक है इतने सारे दिख तो रहे हैं कि ओके मतलब इतने सारे बैकलिंक्स है, लेकिन नहीं, आप कैसे पता कि वो बैकलिंक की अथॉरिटी क्या है, क्या वो अच्छा बैकलिंक है या नहीं है। सो उसके लिए हम सबसे पहले जाएंगे मैजेस्टिक में। सो अभी जैसे मान लो हमें ये वाली लिंक को एनालाइज करना है, ये वाले डोमेन को हमें एनालाइज करना है। सो हमने याद कर लिया है whgsft.com। वैसे ये वाला लेना मत, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड नाम है, लेकिन चलते हैं हम मैजेस्टिक में। मैजेस्टिक में जाके हम डोमेन को एनालाइज करते हैं, इसकी थोड़ी हिस्ट्री जानने की कोशिश करते हैं। तो इसका नाम है WHGSFT, whgsft.com।
यानी हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, इसमें 19,443 एक्सटर्नल बैकलिंक्स हैं, रेफरिंग डोमेन है इस पे 1835। यहाँ पे आपको बैकलिंक की पूरी हिस्ट्री मिल जाती है, external backlinks, supplemental links, inbound links कितने थे इस वेबसाइट में। ये देखो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि साइट पहले कैसी दिखती थी, कौन से कौन से डोमेन से आते थे, क्या do follow links थे, क्या नो फॉलो लिंक्स थे। आपको उसका एंकर टेक्स्ट भी मिल जाता है एंड आप फिर चाहो तो एंड में इसकी PDF report निकाल सकते हो। आपको क्या करना है, यहीं से सारे डोमेन्स को बारी बारी मैजेस्टिक में डाल के एनालाइज करना है एंड आप एक इन्फॉर्म्ड डिसीजंस बना सकते हो। अगर आप मैजेस्टिक नहीं चाहते हो तो आप एक और वेबसाइट का इस्तेमाल कर सकते हो जिसका नाम है ऊबर सजेस्ट। आपने सुना होगा नाम, नील पटेल की वेबसाइट है। सो आप ऊबर सजेस्ट पे भी आ सकते हो, अच्छी साइट है, ये भी ऑलमोस्ट सेम ही काम करेगी। ये फ्री टूल है, मैजेस्टिक एक पेड टूल है, लेकिन काम आपका दोनों कर देंगी। यहाँ पे भी आपको जस्ट यहाँ पे आना है, अपना जो डोमेन है उसको यहाँ आपको पेस्ट कर देना है, ये आपको उसकी सारी हिस्ट्री बता देगी। सो अभी आपने ये कर लिया, अब मान लो आपको पसंद आ गई तो आप क्या करोगे, आप सीधा इस पर क्लिक करोगे एंड यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, आप कहाँ कहाँ से इसे purchase कर सकते हो। सो अब मान लो मैं जाता हूँ dropcatch.com पे, आप godaddy भी कर सकते हो, उसमें और भी ऑप्शन है, कहीं से भी आप उसे ले सकते हो। सो आप देख सकते हो dropcatch.com की वेबसाइट खुल चुकी है एंड यहाँ पे आपको प्राइस बता रहा है $59, क्योंकि बैक ऑर्डर्स के भी कुछ चार्जेस लगते हैं। बैक ऑर्डर्स यानी इसको कहीं और जाके एक्वायर करना पड़ेगा तब जाके ये आप तक पहुंचा पाएगा। सो $59 I think काफ़ी फेयर डील है ऐसे डोमेन के लिए जिसके इतने सारे बैकलिंक्स हो। तो वो एक तरीका था ये सब चीज़ें करने का। एक और तरीका क्या है, justdrop.com, ये भी मैं अगेन डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, यहाँ से भी आप डोमेन्स purchase कर सकते हो, expired domains, deleted domains, right. तो जैसे हम देख सकते हैं justdrop.com की वेबसाइट खुल चुकी है एंड यहाँ पे सबसे पहले हमको कहाँ जाना है वो है डेली डील्स पे, क्योंकि रोज़ इधर अच्छी डील्स आती हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बहुत सारे डोमेन्स की लिस्ट मिल जाती है एंड सारे एकदम रीजनेबल रेट पे आपको अवेलेबल है। देखो ये आपको यहाँ पे हम आ गए, मान लो dracal.com, इसकी प्राइस है $69 और ये क्या कर रहा है, इसको आप $2500 तक भी फ्लिप कर सकते हो। अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी हमारी डोमेन फ्लिपिंग के ऊपर तो ज़रूर देखना, काफ़ी प्रॉफिटेबल चीज़ है, काफ़ी सही चीज़ है, आपको काफ़ी प्रॉफिट दिलवा सकती है। तो मान लो यार मुझे जैसे कि ये dracal.com purchase करना है, मुझे पसंद आया, मैं अगेन कैसे एनालाइज करना है, डोमेन कैसा है, आप वो साइट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, ऊबर सजेस्ट, मैजेस्टिक, href, SEMrush, इन पे जाके आप एनालाइज कर सकते हो डोमेन की हिस्ट्री, कैसे कैसे backlinks है, क्या quality backlinks है, क्या एलेक्सा रैंक है। ये सारी चीज़ें जब आप चेक कर लो, अगर मान लो फिर आपको purchase करना है कि इसमें जो आपको लिस्ट मिल रही है वो सारे अच्छे डोमेन्स हैं, काफ़ी अच्छे डोमेन। expireddomains.net पे क्या होता है, आपको कुछ भी मिल जाएगा, आपको अपने इंटेलिजेंस से purchase करना होता है। लेकिन यहाँ पे आपको देखो सबकी एक प्राइस है, तो उन्हीं को ही आपको purchase करना है। सो अब जैसे मुझे ये चाहिए dracal.com, मैंने क्लिक किया बाय मी पे एंड ये मुझे सीधा ले चलेगा एक पेपाल पेज पे। बस सिंपल, it's as easy. सीधा आप यहाँ पे पेपाल करो एंड आपका हो जाएगा डोमेन। सो अब एक और चीज़ हम क्या देखने वाले हैं, अब जैसे मान लो यही हमारा डोमेन है और मुझे देखना है कि ये साइट पहले कैसी दिखती थी, तो मैंने सबसे पहले याद कर लिया ओके dracal.com। अब मैं जाऊंगा वेबैक मशीन पे। वेबैक मशीन जिसको आप इंटरनेट आर्काइव भी कह सकते हो, उसी की एक सर्विस है वेबैक मशीन, जिसमें आप कोई भी साइट डालो तो वो उसके हिस्ट्री में कैसा दिखता था वो आप चेक कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे डालूंगा dracal.com। ये देख सकते हो इसने 12 बार जो है स्नैपशॉट लिया हुआ है, 11 सितंबर 2012 से 13 नवंबर 2018 तक। एंड ये मुझे अभी टाइमलाइन बताने वाला है पूरी। देख सकते हो यहाँ पे 2012 में इसने स्क्रीनशॉट लिया था, तो सबसे पहले जाते हैं 2012 में ये कैसी दिखती थी साइट। इससे आप एनालाइज कर सकते हो कि साइट कहीं स्पैमी साइट तो नहीं थी पहले, अच्छी साइट थी या नहीं थी पहले। इसमें आप देखते हो यहाँ पे ब्लू कलर है, इस पर मैं गया, मैंने ये क्लिक किया, तो ये हमारे सामने साइट खुल चुकी है। अब अगेन 2012 में उतनी कोई आप प्रोफेशनल साइट्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। सो इस तरह आप चेक कर सकते हो कि साइट कैसी थी, कहीं कोई स्पैमी साइट तो नहीं थी। सो वेबैक मशीन का आप इस्तेमाल कर सकते हो। सो इस वीडियो में हमने देखा कैसे आपको सबसे पहले डोमेन ढूंढना है, कैसे उसे एनालाइज करना है, वेबैक मशीन की हेल्प से कैसे पता करना है वो स्पैमी साइट पहले थी या नहीं थी, एंड कैसे आपको उसे खरीदना है। ये सारी चीज़ें हो चुकी है। अगली वीडियो होने वाली है कैसे आपको डोमेन सेल करना है। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो first of all, and comments में मुझे बताओ और आगे कैसी वीडियोस आपको चाहिए। एंड मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में।